हाजिर हम एक बार फिर tax planning के साथ आपके कठी से कठी सवालों के आशान भाशा में जबाब देने के लिए हम लेकर आते हैं आपके लिए tax planning और tax planning में आज का हमारा मुद्दा है direct tax विवाद से विश्वास तक scheme के बारे में और इसमें मेरे साथ जोड़े हुए है मेरे साथ रजनीश शुकला जी रजनीश शुकला जी चार्टेड एकाउंटेंट है सर थैंक यू सो मच पर कामिं इंट आर शो थैंक यू कावेंदर जी बिल्कुल सर शुरू करने से पहले हम सबसे पहले लेंगे दर्शकों की सवाल तो पहला सवाल जो आया है वो विवेक सिर्वासब जी का है वो कह रहा है कि I want to start my own medical agency my question is which one is the best mode I mean proprietor LLP private limited सर इनका जबाब बताएए क्या हो सकता सर तीनों ही option अच्छे हैं it depends कि आप business अपना कितना बड़ा लेके जाना चाहते हो और initial capital कितना इंटिड्यूस करना चाहते हो please sir सरकार ने sir income tax से जुड़े विवादों को हल करने के लिए विवाद से विश्वास योजना शुरू की थी ये scheme क्या है और लोग इसका लाब कैसे ले सकते हैं sir हम बात कर रहे हैं direct tax विवाद से विश्वास act की अगर आप देखें तो सरकार ने ऐसी बहुत सारी scheme ये लाई हैं जिसमें कहीं न कहीं वो introduce करते हैं ऐसे सविधाएं जिसमें जो taxpayers हैं वो कहीं न कहीं पुराने litigation को timely settle कर सके और अपने विवाद को खतम कर सके उस series में सबका साथ सबका विश्वास के बाद ये आगे आते हुए ये नई scheme लेकिया है जो bill पास किया अब 5. February को हमारे पास bill लाया गया और 17. March 2020 को इसको act में तबदील कर दिया गया अगर आप देखो तो उस समय जब सरकार में इसको visualize किया था उसमय सरकार के पास करीब 4.83 लाइक cases pending थे करीब 9.82 लाइक करोड का amount था जो pending था handful amount है बहुत बड़ा amount है सरकार की कहीं न कहीं intention थी यहाँ पे कि इस amount को liquidate करें और इसको economy के better usage के लिए इस्तमाल किया जाए सर कितने करोड तक के search and survey के जो मामले हैं इस scheme के दाएरे में आते हैं यह बहुत पूछना चाहते थे लोग सर देखो जब आप इस act की बात करते हो यह act basically इसमें 12 sections है 11 rules है in sections में अगर आप precise बात करें section 2 की तो section 2 ने various clauses में appealant को define किया है कौन वो appealant होंगी जो basically इस दाएरे में cover होते हैं तो जैसा आपने पूछा कि किसको exclude किया तो पहले तो हम बात करें किसको cover किया तो अगर हम cover करने की बात करें तो इन्होंने कहा कोई भी ऐसा SEC जो कहीं न कहीं appeal में फसा हुआ है reason कोई भी हो सकता है appeal आप के तरफ से हो सकती appeal जो है department के तरफ से हो सकती है या जो इन्होंने add किया आगे इन्होंने कहा अगर appeal pending है इसमें एक और हम चीज़ add कर दें बीच में specified date की बात करें अगर आप देखो तो यह एक पिछले साल आया था पिछले साल आया था कहीं ने के ने विजुलाइज किया था 31st January 2020 को 31st January 2020 वह specified date है जिस date को आपको बहुत ध्यान से देखना है अगर उस particular date को अगर आपका कोई किस pending है litigation pending है appeal में appeal आपकी Commissioner appeal पे हो सकती है ITAT पे हो सकती है high court पे हो सकती है supreme court पे हो सकती है अगर कोई भी appeal आपकी pending है उस level पे और आप चाहते हो कि vote dispute easily settle हो जाए आप इस scheme का फायदा उठा सकते हो तो उन्होंने appealant को define किया appealant में उन्होंने almost सारे cases को cover कर दिया जैसे आपने अभी बात करी कौन से नहीं cover होंगे exclusions है वो section 9 में है जैसे हमने अभी बात करी search की search में cover सबको कर लिया फिर उन्होंने exclusions कर दिये ठीक है फाइफ करूर से अगर उपर का कोई case है तो हम उसको बाहर कर देंगे इन्होंने और क्या exclude किया इन्होंने का अगर कोई ऐसा case है जो foreign आप या कहलो international level पर आप चले जाओ बाहर से कोई हमारे पास information आई है department को और उसमें कोई विवादित amount है तो उन्होंने का बाहर आपको हम कर देंगे कोई criminal act है या ऐसे इन्होंने special act की बात करी है जिनमें अगर आपका case cover होता है तो उन्होंने का इसको बाहर कर दें तो उन्होंने exclusions दिये हैं पहले section 2 में include करते जा रहे हैं लोगों को जिनकी भी appeals कहीं भी pending है और वो इसका lab उठाना चाहते हैं देकिन always go for this जैसा कि यह जो scheme कि मेरा खाली प्लाट है खाली penalty interest है अगर मेरा और 31 मार्च तक उसको मुझे जमा करना है लेकिन मेरे पास धन नहीं है तो ऐसे में अगर मैं उसे बाद में जमा करना चाहूं तो कब तक और कितना प्रस्तीशत जादा देकर मैं इस scheme के दाएरे में बना रह सकता हूं सर देखो हमने अभी बात करी थे section 2 की section 2 में हमने cover किया कि कौन इस case के लिए जा सकता है इसके बाद next section आता है section 3 section 3 बात करता है कि आप इसकी payment कैसे करोगे कितनी payment करनी है इन्होंने कहा अगर आपका disputed amount है disputed amount का 100% आप सरकार को pay कर दो इन्होंने time describe किया है rules में उन्होंने forms यह हुए हैं हम अभी forms भी आपको एक बड़ी detail कर देंगे तो उन्होंने forms दिये हैं उन forms से उन mode के थूँ आप payment कर सकते हो within time 31 मार्स तक आप payment कर दो 100% payment करके आप free हो जाते हो दूसरी तरफ आप चले जाओ अगर आप बात करते हो आपके ऊपर tax नहीं है अच्छा इसमें मै हमने assume किया कि हमारे ओपर 10 लाग रुपए का tax बन रहा है जिसमें से 5 लाग रुपए का ऐसा figure है जिससे हम agree नहीं कर रहें now this is disputed tax इस पे अगर surcharge है इस पे अगर cess है तो यह पूरा मिला के disputed tax होगा उसके लिए हम department के पास जाते हैं just to save ourselves जैसे आपका word है विवाद से विश था उस amount पे आज तक कुछ penalty या कुछ interest amount भी हो गया है आपको fully छूट दी जाते है उसमें से आपको कोई ब्याज नहीं पे करना है कोई penalty नहीं पे करना है सिर्फ tax का amount पे करिए और इसमें से बाहर आ जाए यह तो वह एक case दूसरा case आपका आता है कि आपने tax का dispute तो नहीं है लेकिन penalty का हो सकता है आपका dispute हो सकता interest component का dispute हो वो कहते है ठीक है उस amount का 25% आप पे करिए और आप इस scheme से सुविधा का lab उठा ले यह आप इसको दो इस्सों में पहले तोड़के देखिए जब आपके ओपर disputed tax है तो penalty और interest से आप fully छूट पाते हो और अगर disputed amount सिर्फ penalty या fee है तो आप उसका 25% amount पे गर के आप उससे बाहर निकल आते हो यह normal case है अगर आप 30 मार्स तक पे कर देते हैं आपने जिस तरीके से जानकारी थी disputed tax के बारे में भी आपने बताया तो disputed tax के साथ जब हम और keywords लिखते हैं जैसे कि appellant, appellative form यह क्या है इनके बारे में भी spending है due to any litigation और जिस पर कोई नी कोई disputed tax liability बनती है अब appellant को देखो आप और इसको तोड़ा विस्तार से अगर हम देख लेते हैं हम appeal की बात करते है appeal कहां कहां आपकी हो सकती है आपकी appeal high court में हो सकती है, आपकी appeal honorable supreme court के पास हो सकती है, honorable ITAT के पास हो सकती, even commissioner appeal के पास भी हो सकती ध्यान रखे, concern very clear है, disputed tax है और आप appeal में हो, तब ही आप इस विदा का लाग उठाते हो जैसे कि ये विवाद से विश्वास तक, scheme का नाम ही है, तो अगर विवाद की स्थिति है, और ऐसे में मैं कहां तक जा सकता हूँ, assessing officer तक भी क्या मैं इस विवाद के बाद उससे सुल जा सकते हैं, assessing officer तक अगर ये पहुँच गया है, तो तब भी सुल जा सकता हूँ इसको ठीक है, ये किस-किस जगह पर ये scheme मेरी मदद कर सकती है, जैसे कि Supreme Court हुआ, High Court हुआ, Income Tax Appellant Tribunal भी हुआ, अगर यहाँ पर case चल रहा है, तो क्या ये scheme के दाएरे में आता है, हाँ जे, बिलकुल आता है ठीक है सर, अगर चापा पड़ा है, और विवादद आयकर की जो मांग है, वो पांच करोड रुपे से कम है, तो क्या उस स्थिती में भी इस योजना में शामिल हो सकते हैं? सर, आप चले गए सक्षिन 132 की तरफ सर्चिन सीजर की आप केस के बात कर रहे हैं, हाँ, किसी पर्टिकलर येर में अगर आपके डिस्पूटेट एमोंट पांच करोड से कम है, तो हाँ बिलकुल आप उसका लाब उठा सकते हैं अगर कोर्ट ने सजा का फैसला सुनाया हुआ है, और तो इसके बाद क्या इस योजना के दाइरे में जो विवात से विश्वास स्कीम है, उसके अंडर हम आ सकते हैं? सर, once this is instituted, एक बारी आपके खिलाफ आदेश हो गया कि आपको चाहे आपके इंकम टैक्स डेपार्टमेंट उसको केस को लेके गए हूँ, चाहे आई पीसी के दहत लेके गए हूँ, अगर एक बारी इंस्टिटूट हो गया केस आपके खिलाफ तो नहीं, तो फिर इस आप दिये जाने का कोई प्रमाण पत्र आयकर विभाग दोरा दिया जाएगा कुछ ऐसा? और इंकम टेक्स डेपार्टमेंट की तरफ से भी है, दोनों ही कही ने केस नेरने पर आते हैं कि जो भी इस से रिलेटिट केस है, उसके को हम वापस ले लेंगे, उसके बाद आपको प्रॉपर एक सर्टिफिकेट इशू हो जाता है, और आप कल को इसको बढ़ाइए भी आ आपको आड़ कर दें जब हमने पेमिंट की बात करी थी, पेमिंट में दो चीजे होती है, एक है कि हम अपील में जा रही है, हम अपील में गए, एमाउंट डिस्प्यूटेड है तो हमने 100% पेमिंट की बात करी थी, अगर डिपार्टमेंट अपील में गया या आगे, आप कि वे अमाउंट हर्जे 50% हो जाती है प्लीज करें दिसंबर 2020 की बात करूं तो आवेदनों की संख्या में इदम से तेजी को देखते हुए सरकार ने से एक महिने का विस्तार देते हुए 31 जनवरी तक के लिए स्कीम को बढ़ा दिया था और तारीख नजदीक है 31 जनवरी आन है चीजे निकल रही है बाहर इसके बाद सर अगर मैंने पैसे पहले जमा कर दिया है पैसे पहले दे अब आप अपील में चले गए, कल को आपको लगा कि नहीं विवाद से विश्वास काम फायदा उठा सकते हैं, आप स्कीम में जाते हो, amount assess होता है, जैसे हमने पीछे बताया था, proper officers इसके लिए appointed हैं, वो इसमें assess करते हैं, आपकी final जो भी liability fix up होती है, हम आपको जानकारी दे रहे हैं विवाद से विश्वास scheme 2020 के बारे में, अभी तक हम लोगों ने बात की कि कौन-कौन इसके दाइरे में आते हैं, कैसे-कैसे इसका लाब लिया जा सकता है, किस-किस तरीके से हम इस scheme को अपने लिए utilize कर सकते हैं, अपने फायदे के लिए, क्यो बात होगी exclusions की, कौन-कौन लोग हैं जो उसके दाइरे में नहीं आते हैं, जो excluded हैं, वो कौन-कौन लोग हैं, थोड़ा विस्तार से अगरा पता हैं, तो फिर आप उसमें कवर होते हो, उससे exceed कर जाता, फिगर तो आपको बाहर कर देते हैं, हमें जैसे शुरू में ही कहा उन्होंने पहले inclusion करने की कुशिश करी, this is how income tax act also moves, पहले वो include करते हैं, लोगों को बात में वो देरे-देर exclusions करना शुरू करते हैं, पहले point के बाद, दूसरे point के हम बात करते हैं, prosecution की, prosecution में हमने पीछे भी बात करी थी, income tax act में IPC कित है, अगर आपके पर institute हो गया है, prosecution, त आप इसके embed से बाहर हो जाते हो, foreign jurisdiction से को information हमारे पास आई है, dispute है, आप इसमें से बाहर हो जाते हो, और बाकि narrow cortex का है, कुछ FEMA के cases है, अगर उनमे आप बेनामी property वेगरा, ये examples कुछ हो गए, इनमे अगर आप cover होते हो, तो भी वो आपको exclusion के list में रखते हैं, ये क्यूंकि scheme क जो है, एक साल पूरा होने जा रहा है, अब ऐसे में, initial stage पर जब ये scheme लाई गई थी, 5th of February को, Finance Ministry की तरफ से, उसके बाद से लेकर, अभी तक, बदलाओ किस किस तरह के देखने को मिले हैं, इस scheme में, किस तरह ही के बदलाओ किये गए है, time के साथ? सर, intention जब सरकार की थी, जब वो लेकर आई थी, तो उसने कोशिश थे कि जादा से जादा लोगों को इसके ambit के अंदर लाया जाए, आप देखो, कई बारी आप देखते हो, जब एक act आता है, उससे related फिर देरे-देरे करके circular जाने शुरू होते हैं, यहाँ पे भी सरकार न लेकिन अगर dispute में कोई liability आ जाती है, और उस liability को कल को आपको pay करना बनता है, आप यह department appeal में जा सकते हैं, तो ऐसे छोटे-छोटे दायरे करके वो various circular के थूरू clarification देते हो, दायरों को बढ़ाते चले गए हैं, एक छोटा से example हमने आपको दे दिया, अब क्यूंकि scheme है, योजन इसमें define हुए हैं हमारे, और rules के बाद आपके इसमें form हैं, जिन form में prescribed आपको figures, data कैसे fill करके सरकार को देना है, वो आपको prescribed किया गया है, इस process में आपके लिए बड़ा simple है, आप login करें, login करने के बाद गेट the tab of विवाद से विश्वा स्कीम, उस पे जाएं, आपको form 1 मिले इसके against a certificate देगी, you are comfortable with the figure, ठीक है, तो form 4 भरिये, details of payment दीजे, withdrawal of all cases की जानकारी दीजे, जैसे ही आप ये देते हो, form 5 में वो आपको order दे देते हैं, कि ठीक है, आपका case proper settled हो गया, जो विवाद से विश्वास act में था, प्लीज, तो ये था आज का हमारा tax planning और इसमें हमारे साथ थे है, रजनी शुक्ला जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर, हमारे दर्शकों को तमाम जानकारी देने के लिए, तो ये जो पुरा program है, ये इसलिए है, ताकि आपके सवालों के हम दे सकें आपको जवाब, और हम हर सनिवार को यहीं मिलेंगे, यहीं मौजूद मिलेंग और बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहें नियूजवल इंडिया के साथ, धन्यवाला